दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो का मुख्या उदेश्य है अपने पती को दूसरी प्राई इस्तरियों से कैसे बचाया जा सकता है कैसे हम अपने पती को अपनी सोतन से दूर रख सकते हैं दोस्तों लगभग हर लड़के या पुरिश के सभाव में इतनी चन चलता तो अवश्यक होती है कि जैसे ही उसे कोई दूसरी खुबसूरत वा अकर्शित इस्तरित दिखाई देती है वो तुरंत उसकी और मोहित हो जाते हैं उनकी और उनका ध्यान खीचा चला जाता है सभाव से प्रथक होंगे लेकिन आज के समय में शादी के बाद यह सभाव पती-पत्ने के बीच जगड़ा पैदा करता है उनकी जीवन में खुशाव जिंदगी को एक अलग ही मोड पर ले आता है जिसकी वज़ा से उनकी जीवन में परिशानिया ही परिशानिया आती है जिस तरह कोई पती नहीं चाहता कि उसकी पत्नी किसी दूसरे व्यक्ति के साथ संबंद रखे ठीक उसी परकार एक पत्नी भी नहीं चाहती कि उसका पती किसी और की तरफ देखे या किसी प्राई औरत के चंगल में फसे इसलिए आज हम पत्नियों को कुछ ऐसे उपायवा टोट के बताएंगे जो उनके पत्नियों को हमेशा के लिए सिरफ उनका बना देगा दोस्तों हमारे ये टोटके बहुती सरल और शक्तिशाली हैं इनको आप करते ही आपका पती कभी किसी दूसरी औरत की तरफ नहीं दिखेगा जिस पर भी पत्नी को लगता है कि उसका पती किसी अन्या इस्त्री पर अकर्शित हो चुका है तो उन्हें अपने रविवार के दिन अपने श्यन कक्ष में गूगल की धूनी देनी है किन्तु धूनी देने से पहले आप उस इस्त्री का नाम ले जिसके चकर में आपके पती ने आपको भूला दिया है आप पूरी शर्धा भाव से ये कामना करें कि जल्दी आपका पती आपके पास स्फिर्व से वापिस लोटाए आप एक महा अर्थार चार रवी वार इस उपाय को अवश्यक अपनाए दोस्तों यकीन मानिए इस उपाय को करते ही आपको उसके रिजल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे आपका पती उस ओरस से मिलने की तो दूर उनकी और देखना भी पसंद नहीं करेगा दोस्तों क्योंकि ये तो हम सब को पता है कि कोई भी लेडिज या कोई भी पतनी सब कुछ बरदाश्ट कर सकती है सिवाए इसके कि उसका पती किसी दूसरी औरत के चकर में फ़र जाए दोस्तों अगर आप भी एपने शाधिशुदा जीवन को खुशाल गनाना चाहती हैं और चाहती है कि मेरा पती मेरे सिवा किसी को ना देखे ना अपने है लाइफ में आने दे दोस्तों उसके लिए आपको भी थोड़ी से मेहनद करनी होगी आपको अपनी पती को अपनी और अट्रेक्ट करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अपने आपको मेंटेन रखना होगा स्मार्टनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा अट्रेक्ट दिखना होगा स्मार्टनेस में आपको अपने आपको बहुत ही अकर्षित बनाना होगा भी नहां तो दोस्तों अगर आप फिर भी कुछ उपाय जानना चाहती है एस्ट्रोजी तो हम आपको जुरूर बताएंगे एक टोटके के पुसार आप गुरुवार या फिर शुकरवार के दिन रात ठीक बारा बजे अपने पती के सोने के बाद उसकी चोटी सी कुछ बालों को लें और उन्हें किसी ऐसे स्थान पर छुपा कर रखें जहां आपके पती उन्हें कभी भी खोज ना पाएं और उनका गलती से भी वहा फिकाने पर आने लगेगा उससे अपनी गलती का अभास होगा वो पहले की तरहां फिर से आपकी बात मानने लगेगा ज़र आपको लगे कि आपका पती सुधर चुका है तब आप छुपाए गए इन बालों को निकाल कर उन्हें जला दें और पैरों से कुचल दें इसके ब नहिलाएं अपने मांसिक धरम के समया में अपनाती हैं तो उन्हें अधिक लाव मिलता है दोस्तों अपने इस वीडियो से मिलने वाले उपाए और टोटकों को अपना कर आप अपने पति को अपने और फिर से अकर्शित करने में और अपना बनाने में काम्याब हो सकते हैं हमारा husband ना पड़े दोस्तो उमीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो बहुत पसंद आई और हमारी इस वीडियो से आपको बहुत ही लाव मिलने वाल है दोस्तो हमारी इस वीडियो को अन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद उमीद करते हैं आपको आज की हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगी तो दोस्तो हमारी इस वीडियो को लाइक करना, शियर करना, यूट्यूब चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूले जल मिलते हैं नई वीडियो के साथ धन्यावाद